हेलो एवरीवन, तो आज के इस video में हम देखने वाले हैं नेक्स्ट एलिमेंट जिसका नाम है Anchor Element, ठीक है। अब ये फर्स्ट पॉइंट में क्या बोला है, anchor element use to add links to your web page. इसका मतलब क्या है, बेसिकली मैं इसको रियल टाइम एग्जांपल लेके समझाना चाहता हूँ तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है एवरीवन। जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हो, मैंने गूगल पे सर्च किया गेम्स ऑफ थ्रोन्स। अभी हम विकीपीडिया के लिंक पे जाएंगे, ठीक है। अभी जैसा कि देख रहे हो इधर देखो, ये हमारा बेसिकली वेबसाइट ही है, लेकिन ये वेब पेज जो भी शो हो रहा है। अभी देखो ये क्या है, बेसिकली लिंक है, इस पे क्लिक करेंगे तो देखो हम न्यू पेज पे जा रहे हैं। वैसे प्लॉट पे भी क्लिक, क्लिक करेंगे तो देखो न्यू पेज पे जाएंगे। वैसे प्रोडक्शन पे भी करेंगे तो देखो न्यू, ये सब जो क्या है मतलब इस पे जैसे ही हाइपर लिंक है बेसिकली ये, जैसे हम इस पे क्लिक कर रहे हैं तो देखो ये न्यू पेज पे जा रहा है, मतलब नेक्स्ट पेज पे जा रहा है, ठीक है एवरीवन। अभी इसको हम और अच्छे से डिटेल में देखते हैं क्या होता है बेसिकली। हाँ, तो बेसिकली एंकर, Anchor Element को हम लिखते कैसे HTML में, बेसिकली हमारा ये रहता है, बेसिकली एक मिनट रुको पेन ले लेता हूँ। हाँ, Anchor Element को हम बेसिकली लिखते हैं ए टैग करके, ठीक है। ए ओपनिंग टैग हो गया ये, और ये अपना क्लोजिंग टैग हो गया, ठीक है। ऐसे लिखते हैं हम एंकर टैग को, ठीक है। अब ये एच रेफ क्या है बेसिकली, इसको रफ कर देता हूँ एक मिनट। हाँ, ये एच रेफ क्या है, ये बेसिकली हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस, ये हाइपर लिंक का रेफरेंस है, इससे पता चलता है। अभी फॉर एग्जांपल देखो मैंने इंस्टाग्राम का लिया है, तो देखो ये डबल कोट्स में आया है, और जो भी इंस्टाग्राम का लिंक है H T, H T P, ये बे-, बेसिकली प्रोटोकॉल रहता है बेसिकली, और ये डब्ल्यू डब्ल्यू आप सभी को पता ही रहेगा, वर्ल्ड वाइड वेब, ठीक है एवरीवन। और ये इसका लिंक है, इस पर क्लिक, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो हम इंस्टाग्राम के मतलब वेबसाइट पे चले जाएंगे, ठीक है। अब इसको हम वी एस Code में करके देखते हैं तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा, इसको इम्प्लीमेंट करके देखते हैं तो और अच्छे से समझेगा आप सभी को। सो हम वी एस Code में आ चुके हैं, इधर हम टाइटल चेंज कर देते हैं, डाल देते हैं list in HTML, ठीक है। अभी बॉडी में लिखते हैं किससे एंकर टैग किससे रिप्रेजेंट करते हैं हम, ए, ए टैग से, ठीक है। ये हो गया अपना ओपनिंग टैग और ये हो गया अपना क्लोजिंग टैग, ठीक है। अभी फर्स्ट हम डाल देते हैं, अभी देखो अभी खाली मैंने क्रिएट किया है, इसको सेव करके जिधर सेव किया आपने रिफ्रेश करना है तो कुछ नहीं हुआ है, मतलब ये खाली टाइटल चेंज हुआ है लेकिन और कुछ चेंजेस नहीं हुआ क्योंकि हमने कुछ डाला ही नहीं अभी, मतलब खाली ये ए टैग डालने से एंकर मतलब लिंक क्रिएट नहीं हो जाएगा। इसमें हम अभी फॉर एग्जांपल गूगल डाल दिए, ठीक है, और इसको सेव किया है, फिर जाते हैं और इधर रिफ्रेश कर दे तो देखो खाली सिंपल गूगल दिख रहा है आप सभी को, दिख रहा है ना, सिंपल गूगल दिख रहा है, ठीक है। इस पर अभी कुछ लिंक विंक कुछ नहीं आया, ठीक है। अभी इधर हम डाल देते पहले एच रेफ अपना, हाँ अभी इधर गूगल डॉट कॉम डाल दिया, ठीक है। इसको सेव किया, फिर इधर जाके रिफ्रेश कर दिया। तो देख सकते हो आप सभी लोग, देखो अभी क्लिक का ऑप्शन आ गया, अब इस पर क्लिक करते, लेकिन ये देखो इधर क्या लिखा है, your file could not be access, it may be moved, edit और डिलीट और error file, file not found. लेकिन जो गूगल है वो तो बेसिकली वेबसाइट है ना, समझे। इधर हमने प्रॉपर लिंक नहीं डाला, ये ये रॉन्ग लिंक है। ये मतलब इसका मतलब क्या है कि जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में जो फाइल रहेगा HTML का उसको वो फाइंड कर रहा है, लेकिन जो हमारा गूगल है वो तो एकदम प्रॉपर वेबसाइट है ना, तो उसका प्रॉपर लिंक डालना। तो उसका कैसे डालेंगे देखो, अभी इधर लिखते हैं हम गूगल डॉट कॉम, ठीक है, ये किया है, ये गए हम फर्स्ट पे। अभी देखो गूगल ये कैसे लाए, देखो मैं, ये गूगल डॉट कॉम है, लेकिन इस पर हम डबल क्लिक करेंगे तो देखो पूरा लिंक आता है। पूरा लिंक देखो क्या है, H T P, T T P S, फिर ये सब है, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट, इसको हमें कॉपी करना है और इधर जाके हमें इसको हटा के इधर पेस्ट करना है, ठीक है। सो हमने देखो ओरिजिनल लिंक डाल दिया है जो कॉपी किया था। अभी जाते हैं उधर रिफ्रेश करते हैं जिधर सेव किया है, तो देखो आपको चेंजेस तो कुछ नहीं दिखेगा, लेकिन देखो अभी देखो गूगल चालू हो गया, प्रॉपर लिंक था और हम देखो नेक्स्ट पेज पे आ गए, गूगल के इंटरफेस पे आ गए। वैसे ही हम और भी लिंक ऐड कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल इंस्टा का ही ले लेते, ये एच रेफ डाल दिया है। देखो इसको बेसिकली ना और अच्छे से करेगा, पहले ओपनिंग और क्लोजिंग टैग क्रिएट कर दें, बाद में जो आपको चाहिए, जैसे मेरे को इंस्टाग्राम चाहिए, इंस्टाग्राम लिख दिया है, ठीक है। अभी इधर एच रेफ डालना है, एच रेफ आ गया, ठीक है। इंस्टाग्राम सर्च कर लिया है, इस पे जाते हैं और ये लिंक को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। अभी वी एस कोड पे जाके इसको सेव कर देते, मतलब पेस्ट कर देते, फिर रिफ्रेश कर देते, फिर बाद में जिधर आपने सेव किया उधर जाके ये कर देते, रुको ये बंद कर देते। तो देखो इंस्टाग्राम भी आ गया है, ठीक है। अभी इस पर क्लिक करेंगे तो देखो न्यू पेज पे आ गए ना, वही लिंक पे क्लिक करके। बस Anchor tag बेसिकली यही होता है, मतलब जो भी हम लिंक प्रोवाइड करना चाहते हैं नेक्स्ट पेज का जो भी हमें, तो उससे कर सकते हैं। अभी देखो ये, अभी आप सब लोग बोलोगे ये जो एच रेफ है, जैसा कि मैंने बताया था, ये हाइपर टेक्स्ट रेफरेंस है। और ये और बेसिकली देखो मैंने लास्ट वाली वीडियो में बताया था कि ये देखो ये जो बेसिकली ये टैग है, ये टैग है, लेकिन ये जो इसका वैल्यू या टेक्स्ट है ये क्या है, बेसिकली एट्रीब्यूट है। ये दोनों क्या है, एट्रीब्यूट है, ठीक है, एट्रीब्यूट। और ये एच टी पी भी बेसिकली प्रोटोकॉल है जैसे मैंने बताया, और ये डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट है ये क्या है, बेसिकली वर्ल्ड वाइड वेब है, ठीक है। और ये जो एच टी पी है इसको और डिटेल में देखेंगे आने वाली वीडियो में हम, ठीक है एवरीवन। सो बस आज के वीडियो में बस इतना ही Anchor Element का, ठीक है। होप सो आज का वीडियो आपको सभी को समझा रहेगा। अगर कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में बोल देना, मैं कोशिश करूँगा रिप्लाई करने का, ठीक है एवरीवन। सो मिलता है आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एवरीवन।